अब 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 आपना टोपिक है वेलिवेशन ओप सेर्स अंसो का मुल्यांकन यह विकॉम फाइनल के पोर्पोर्ट अकाउंटिंग का टोपिक है अब वेलिवेशन ओफ शेर्स सेर्स की वेलिवेशन करने से पहले आपन एक बार सेर्स कबारे मुखते हैं सेर्स क्या होते हैं किसी कंपणी की फुण्जी हिए चोटी छोटी टुकड़ों में वीज़ित होती है और उस टुकड़े का एक निस्षित अंकित मुल्य08 होता है जैसे मालोख एक कंपनी की पचास लाक रुपे हैं एक शेर की पेश्वेली सो रुपे हैं तो इन पचास जार सेर्स में विवाजित है तो इन टुकडों को क्या बोलेंगे अपन शेर अंस बोलेंगे अब यह हो सकता है जैसे मालो एक विक्ति है इसके बाद कमपनी के 20,000 सेर्स एक और विक्ति है इसके बाद कमपनी के 15,000 से रही है C एक वेक्ति है जिसके पास 10,000 मान लेते है 10,000 सहर और D एक वेक्ति है 35, 45, 5000 मान लेते है 5,000 सहर है 100 रुपे इस परकार एक कंपनी की केपिटल 15,000 सहर में डिवाइड है और चार वेक्ति है जिनके 4 सहर होल्डर है A के पास 20,000 सहर कंपनी के B के पास 15,000 सहर है C के पास 10,000 सहर है और D के पास 5,000 सहर है इस परकार कंपनी की पुझी चोटी-चोटी टुकडों विवक्त होती है और इन टुकड़ों का एक निशित अंकित मुल्य होता है इन्हें अपन क्या कहेंगे अंस या सेर्स के अब सेर्स दो परकार क्यों होते है एक तो होते है प्रिपेंट सेर्स एक होते है इक्वेटी शेर्स आपड़ा है एक्वेटी शेर्स और प्रिपेंट सेर्स प्रिपेंट सेर्स हिंदी में खहेंगे बुर्वादिकार अंस या अधिमानंस अधिमान अंस और इक्यूट शेर को खाएंगे सम्ता अंस या सम्मान अंस भी कह सकते हैं क्या डिफ्रेंस है दोनों में पीरपेंश है और इक्यूट शेर में मीरेच्ण पीरपेंश है नाम से पता चला पिरपेंस इसको प्रिपेंश दी जाती याथ इसको पूरो अधिकार अंस है upon Pour और इसको दो कुप अधिकार होतें इक्यूट सेर की वजाये एक तो होता है पर्स्ट राइट तो रिशीव डिविडेंट क्या होता है पिरपेंट शेयर को एक्विट शेयर की तुल्ला में है जब भी कंपनी को प्रोपिट होता है तो कंपनी जब प्रोपिट वह तो वो डिविडेंट आवांज करती है कि धिलियर करती है तो लावांज दोसित होने पिछलुनलाम सेयर तो इसके बाद 18 पर 30 दो लाबांस की रहत है तो रेट शाहिए में दिये होती है शाnaire मिलता है और पहले की इनको को डिविडेंड मिलेगा और उसके बाद मैं एक ती initiator को ूछ के यह को पूर आदिकार यहीं को शामता सम्ता कंपनी को लाभ होने पर शामता अन्सो शाहिज से यह निए कंपनी के समापन पर पुंजी प्राप्त करने का देगा है। पर्स्ट राइट तु रिशिव रिशिव केपिटल एट था टाइम अफ लिक्विडिशन जब भी कंपनी का समापन होता है तो पहले पुंजी किन को मिलेगी प्रिपेंसेर को अधिवान अंसों को पहले पुंजी प्राप्त करने का दिगार होगा और उसके बाद में समतांसों को पुंजी प्राप्त करने का दिगार होगा। अब वेल्यूएशन के हिसाब से बैसिस ऑफ वेल्यूएशन वेल्यूएशन के आदारवा अपन सेर को दो बागों बाटेंगे एक होगा लिस्टेड़ सेर और एक होगा अन्लिस्टेड़ सेर यहनि सुची बद अन्च और एक सुची बद अन्च इनको कोटेड भी कह सकते हैं पन। कोटेड सेर्स और अन्कोटेड सेर्स सुची बद अन्च और एक सुची बद यहनि लिस्टेड सेर्स इन इस्टॉक एक्षेंज यह लिख देता हूं मैं लिस्टेड सेर्स इन इस्टॉक एक्षेंज सुची बद नहीं है अन्लिस्टेड सेर्स इन इस्टॉक एक्षेंज सेर्स सुची बद नहीं है अन्लिस्टेड है अब क्या होता है लिस्टेड सेर्स जनरल क्यों सी कंपनी के होते है पब्लिक कंपनी के होते हैं और अलिस्टेड सेर्स जनरल की स्पोन सी कंपनी के होते हैं प्राइवेट कंपनी के होते हैं लिस्टेट हैर यह स्टोक एक्सेंद में इस निह में हैं मांग और पूर्ति के आधार पर निदर्द होते हैं कि कि डूमांड हैंड करें के रफाज आखरोते हैं है अब बात करेंगे इसकी valuation के अपने को जरूर क्यों पड़ती है बाइन की जरूर क्यों पड़ती है अपने को नीड ओफ वैलिवेशन ऑफ सेर्ष जब एक कमपनी के जब एक स्रेने के अंसों का परिवतन किसी दूसरे सेलने के अंसों में करना हो तो आपने को सेर्ष की वैल्यू निकानने की एक स्रेने के अंसों को किशी दूसरी सेलने के अंसों में परिवर्टन करना आप है जैंज इनँ अदर के टीग्री इस ही ठीक है और कब जरूद पढ़ती है जब अपने को शेर खरीदने या बीचने हो परचेज और सेल्स के केस में जरूद पढ़ती है और कब जरूद पढ़ती है जब किसी शेर होल्डर को अंसों की जमानत के आदार पर लोल निलना हो लॉन ओन सेक्यूर्टी जब किसी अंसदारी को अंसो की जमानत के आधार प्रण लेना हो तो उसको क्या है अंसो का अंसो का मुल्यांकन करने के जरूद पड़ीगी खीक है और कब जरूद पड़ती है अमाल कमिशन के टाइम में जरूद पड़ती है एड़ टाइम ओप अमाल कमिशन अमाल कमिशन का मतलब होता है एक यकरन दो आदो से अधी कमपनियों का एक यकरन जब दो आदो से अधी कमपनियां मिलकर एक नई कमपनी बन जाती है तो हगा तो क्या होता है जब अमाल कमिशन किया जाता है तो जिन कंपनी का समापन हो रहा है उन कंपनी के शेर होल्डर्स को थेना होगा तो उनको पयमेंट करने के लिए अपने को शेर्ड के वेलू निखानना उपने पड़ेगी और इसके लावा, इंटर्नल रिकर्स्ट्रक्शन के टाइम में जुरूत पड़ती है, at the time of internal reconstruction. Internal reconstruction, आंतरिक पुन्दर निर्मान. आंतरिक पुन्दर निर्मान, एक कमपनी के अंदर ही internal reconstruction. क्या होता है, जब कमपनी लोस में चली जाती है, और कमपनी के उस लोस उस गाटे से उबानने के लिए, उस कमपनी के अंदर internal reconstruction किया जाता है, आंतरिक पुन्दर निर्मान किया जाता है, आंतरी पुद्र निर्मान का मतलब होता है कि कंपनी गाटे के होने की स्थिति में उसके जो क्रेडिटर्स है उसके जो सेर होल्डर्स है उसके जो डिवेंचर्स है कंपनी के उनको कुछ सेक्रिपाइस करने के लिए खा जाता है कि आप कंपनी में जो आप जैसे डिविडेंट लोगें तो आप डिवीडियन का सेक्रिपाइस करो डिवेंचेश एक आप इंट्रेस्ट को सेक्रिपाइस करो यानि आप कुछ आपको त्या करने की जरूत पड़ेगी ताकि कंपनी गाटे से उबर सके इसलिए क्या होगा तो उस से में क्या होता है कि सेर होल्डर सो छटा उनके अंसों के मुले का बुक्तान करना पड़ता है इसलिए भी अपने को उस टाइम क्या करना पड़ेगा अपने को सेर की वेली निखालने की जबत पड़ेगी ठीक है इसके अलावा तिसे एक कंपनी का बिजिनिस किसी दूसरी कंपनी की दौरा अधिक्रेट किया जाता है यहनि एक्क्वाजिशन एक्क्वाजिशन वाई अधर कंपनी आने कंपनी कंपनी को पुरानी कंपनी है उससे एक्क्वाजिशन वाई ट्रीक का इंक्वाजिशन वाई गवर्मेंट भाई गॉवर्मेंट यदि गॉवर्मेंट किसी कंपणी की बिजनिस को अधिग्रहेंट करना चाहती है तो उस समय उस कंपणी के शेर ओर्डर को पेमेंट करने के लिए क्या करना होगा अपने को शेयर्स के वेल्यू निकालने की जल पड़ेगी और इसके अलावा और कब हो सकता है इसके अलावा यह दि कोई प्राइबेट कंपणी का प्राइबेट कंपणी के कोई स्वेयर्होल्डर है तो अपने वेल्यू जालना चाहता अपने शेयर्स की तो बीजरूर्द पड़ती है चाहुष कि ऑफ शेयर्होल्डर तो इन केस में अपने को क्या होगा नए क्या अंसो का मुलांकन की जरूत पड़ेगी ठीक है थैंक्यू